Hello and welcome again my friends and dear student, myself Mahendra Devanda. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे नोमेनक्लेचर ऑफ एन ऑर्गेनिज्म, जीवों का नामकरण कैसे करते हैं, एंड टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज और वर्गीकी कैटेगरी कौन सी है, श्रेणियाँ कौन कौन सी है। हम यहाँ पर कई प्रकार के एनिमल्स देख रहे हैं। इन सभी एनिमल्स को आप अपनी लोकल भाषा में अलग-अलग नाम से जानते होंगे, लेकिन इनको एक पूरे संसार भर में सिर्फ एक ही नाम से जाना जाए, इसके लिए नामकरण की पद्धति चालू हुई है। नामकरण जिसको हम वैज्ञानिक नाम कहते हैं, साइंटिफिक नेम कहते हैं, वो इन एनिमल्स का सभी का नाम होता है। नामकरण के बाद में दूसरा जो है हमारे पास एस्पेक्ट है वो है टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज। टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज में जब हमें नामकरण हो जाता है उसके बाद में जीवों को एक हायरार्की में, एक क्रम में, एक सीक्वेंस में टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज में रखते हैं, जिसमें आप जानते हैं kingdom, phylum, class, order, family, genus और स्पीसीज हैं। इन सब के बारे में भी हम बात करेंगे। सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं नॉमेनक्लेचर ऑफ एन ऑर्गेनिज्म के बारे में, यानी एक जीवों का नामकरण कैसे किया जाएगा। On earth 1.7 to 1.8 million of plants and animals are known and describe. वर्तमान में पूरे, अ, संसार भर में लगभग 17 से 18 लाख प्लांट्स और एनिमल्स डिस्क्राइब किए गए हैं और उनको हम जानते हैं, यानी 17 से 18 लाख स्पीसीज पादपों और जंतुओं की पाई जाती है। Generally the plants and animals in our own area are known by their local names. हमारे आसपास जो जीव जंतु पाए जाते हैं, पेड़ पौधे जो पाए जा रहे हैं, उनको हम अपने लोकल नाम से जानते हैं। सो, अगर हम उसको अपने आसपास में जब उसको लोकल नाम से जानते हैं, लेकिन जब आप एक स्टेट में जाएं, दूसरे स्टेट में जाएं या किसी दूसरी कंट्री में जाएं, तब आप वो लोकल नाम इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि जब आप उस लोकल नाम को यूज़ करेंगे तो सामने वाले को पता नहीं लगेगा कि ये कौन से प्लांट्स की बात कर रहे हैं या कौन से एनिमल की बात कर रहे हैं। तो इसके लिए वैज्ञानिकों ने नोमेनक्लेचर प्रणाली चालू की है। कैसे? To standardize the naming, standardize यानी नाम को स्टैंडर्ड करने के लिए ऑफ द लिविंग ऑर्गेनिज्म, जो जीव हैं जिनके नाम स्टैंडर्डाइज करने के लिए ये नोमेनक्लेचर की पद्धति चालू की गई है। नेमिंग मतलब ऐसा same name all over the world, नाम ऐसा होना चाहिए जो पूरे संसार भर में सभी लोग उसको एक ही नाम से जाने जाए, उसको हम साइंटिफिक नेम कहते हैं, वैज्ञानिक नाम कहते हैं। नोमेनक्लेचर का मतलब सिंपल सा क्या हो गया, system of naming of an organism, जीवों का नामकरण, ऐसा कोई सिस्टम जिसमें हम जीव का नामांकन करते हैं। यहाँ आप अलग-अलग प्रकार के एनिमल्स देख रहे हैं, जैसे एम्फीबियंस है, ओवल है, टाइगर है, स्पाइडर, स्नेल, टर्टल, फिशेस हैं, इंसेक्ट हैं, मंकी हैं। तो आप कई प्रकार के जो जानवर हैं उनको हो सकता है आप अपनी अपनी लैंग्वेज में जानते होंगे, लेकिन वैज्ञानिकों ने इनको साइंटिफिक नेम दिया है जो संसार भर में इनको एक ही नाम से जानते हैं।
Nomenclature क्या है, सबसे पहले इसी के बारे में बात कर रहे हैं हम। तो description of any organism should enable the people to arrive at the same name, यानी नाम ऐसा होना चाहिए जो पूरे संसार भर में, जिस संसार भर में एक ही नाम से उसको जाना जाए। तो नाम के लिए अगर शुरुआत की बात करें, अगर इसको कैटेगराइज करें नोमेनक्लेचर को, तो शुरू शुरू में नेम्स दो प्रकार के दिए जाते हैं, यानी टू टाइप्स के नाम होते हैं। सबसे पहला है कॉमन नेम और वर्नाकुलर नेम। वर्नाकुलर नेम मतलब जिसको सामान्य लोकल भाषा में जिसको नाम से जानते हैं, लेकिन ये हमारे महत्व का ज़्यादा नहीं होता है। These names are locals and popular only in native peoples. और सिर्फ ये जो, जो मूल निवासी होते हैं, जहाँ पर वो आसपास, जहाँ पर वो जीव जंतु जहाँ पर रहते हैं, उसके आसपास जो लोग रहते हैं, सिर्फ वो उन्हीं को, अ, आसपास वो लोग जान पाते हैं कि वो कौन से एनिमल्स की बात कर रहे हैं या कौन से प्लांट्स की बात कर रहे हैं। तो ये एक्चुअली पॉपुलर नहीं है या ये हमारे ज़्यादा महत्व का नहीं है, जो कि कॉमन नेम जिसको हम वर्निकुलर नेम्स कह रहे हैं। दूसरा जो नाम है जिसको हम इंटरनेशनल और साइंटिफिक नेम कह रहे हैं, ये हमारे महत्व का है। The scientific name ensure that each organism have only one name throughout the world, यानी साइंटिफिक नेम ये इंश्योर करता है कि पूरे संसार भर में उस ऑर्गेनिज्म को सिर्फ एक ही नाम से जाना जाए। तो इसके लिए भी तीन पद्धति है, ये भी थ्री टाइप्स का होता है। पहला है polynomial nomenclatures. Polynomial nomenclature, nomenclature का मतलब इसमें बहुत सारे नाम दिए जाते हैं, लेकिन एक्चुअली ये पॉपुलर नहीं है, यानी इसको खारिज कर दिया गया है वैज्ञानिकों द्वारा, इसको मान्य, मान्यता नहीं मिली है। दूसरा जो है ट्राइनोमियल नोमेनक्लेचर्स, यानी जिसमें तीन पद हों नामकरण में। देखेंगे इन सबको हम समझेंगे, ट्राइनोमियल एंड बाइनोमियल को हम समझेंगे। ट्राइनोमियल नोमेनक्लेचर में थ्री एपिथेट्स होते हैं। थ्री एपिथेट्स का मतलब एक जीनस हो गया, species and sub species. First this one species and three sub species होती है, यानी उपजाति की बात है। थर्ड जो है Binomial nomenclatures, इसमें टू एपिथेट्स होते हैं, जीनस होता है एंड स्पीसीज होती है। इन दोनों को हम इस वीडियो में बात करते हैं। सबसे पहले Binomial nomenclature के बारे में समझते हैं, क्योंकि वर्तमान में जो जीव जंतुओं के जो नाम दिए जाते हैं वो Binomial nomenclature के अकॉर्डिंग ही दिए जाते हैं। सबसे पहले binomial nomenclature was first introduce by Gaspard Bauhin द्वारा। गास्पर्ड बाहिन वैज्ञानिक थे, उन्होंने 1622 में, 1622 में इन हिज बुक में पिनेक्स उन्होंने बुक्स लिखी थी। उन्होंने Binomial nomenclature को पहली बार इंट्रोड्यूस किया, यानी लोगों का परिचय, लोगों को परिचय कराया कि एक जीव का हम दो पद में नाम देते हैं, दो शब्द होने चाहिए उसमें।
बट लेकिन कैरोलस लीनियस, ये स्वीडिश के नेचुरलिस्ट थे, is called the father of binomial nomenclature, जिन्हें Binomial nomenclature, जिसको हिंदी में कहें तो द्विपद नाम पद्धति का जनक माना जाता है। क्यों कहा जाता है? Because he develop a way to name and organise the species, यानी उन्होंने नाम कैसे दिया जाएगा, एक जी जाति का नाम कैसे दिया जाएगा, उन्होंने ये बताया, इसलिए उनको फादर ऑफ Binomial nomenclature कहा जाता है। Each name has two components. Binomial nomenclature के अकॉर्डिंग प्रत्येक जाति का यानी प्रत्येक जीव का दो नाम में दो कंपोनेंट्स होते हैं। कौन-कौन से? एक होता है जेनेरिक नेम और दूसरा होता है specific epithets. Generic and specific दो नाम हो गए, ये दो शब्द अलग-अलग हो गए, तो इसको Binomial nomenclature कहते हैं। जेनेरिक नेम जीनस को बताता है और स्पेसिफिक एपिथेट्स स्पीसीज को बताता है। जैसे हमारे पास उदाहरण है पिकॉक का, मोर का हमारे पास उदाहरण है, जिसका वैज्ञानिक नाम पैवो क्रिस्टाटस है। पैवो क्रिस्टाटस है, इसका मोर का वैज्ञानिक नाम है। तो ये दो शब्द हैं उससे मिलकर बना हुआ है, जिसमें पहला शब्द होगा जीनस होगा और दूसरा शब्द होगा स्पीसीज। ये महान वैज्ञानिक कैरोलस लीनियस है। कुछ एग्जाम्पल के थ्रू हम इस Binomial nomenclature को समझते हैं, आपको याद भी हो जाएगा और आपको याद भी करना है, क्योंकि सबसे कॉमन जो एनिमल्स हैं वो यहाँ पर बताए गए हैं और एक प्लांट्स का नाम भी है जिसको आप बहुत ही पसंद करते हैं, पीफॉल, जिसको हम पिकॉक कहते हैं, मोर कहते हैं, उसका वैज्ञानिक नाम है पैवो क्रिस्टाटस। ये मोर आपने देखा ही होगा। नेक्स्ट जो एनिमल है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, जिसको आप, आप आ-, आम भाषा में गोडावन कहते हैं, एरियोडिस नाइग्रिसेप्स, ये गोडावन है, आर्डियोटिस नाइग्रिसेप्स। नेक्स्ट है चिंकारा, जिसको गजेला बेनेटी कहते हैं, जो कि ये यहाँ पर दिखाया गया है। Tiger Panthera tigris, tiger. House sparrow Passer domesticus, ये पैसर डोमेस्टिकस है। एंड मैंगो मेंजीफेरा इंडिका, ये मेंजीफेरा इंडिका। यहाँ पर ये नाम स्टैंडर्ड इसलिए लिए गए हैं क्योंकि आप जब इन एनिमल्स को आप नेशनल एनिमल के रूप में पढ़ते हैं, जैसे कि यहाँ जो टाइगर है वो नेशनल एनिमल है, जो पिकॉक है वो नेशनल बर्ड है, गोडावन जो है वो राजस्थान का स्टेट बर्ड है, चिंकारा जो है वो राजस्थान का स्टेट एनिमल है, और पैसर डोमेस्टिकस आपको सामान्यतः अपने आसपास देखने को मिल जाती है। तो ये वैज्ञानिक नाम इस तरह से दिए जाते हैं। कैसे दिए जाते हैं इसके लिए कुछ नो-, नॉर्म्स हैं, उनको हम समझेंगे। उससे पहले the zoological Binomial nomenclatures. देखो नाम बॉटनी यानी प्लांट्स का और जूलॉजी यानी एनिमल्स का अलग अलग तरीके से नाम दिया जाता है, लेकिन इसमें कुछ चीज़ें कॉमन भी होती है, उनको भी हम जान रहे हैं। Zoological binomial nomenclature naming system was given in Systema Naturae. Zoology का जो नाम, जूलॉजी में यानी एनिमल्स का जो नाम दिया जाएगा Binomial nomenclature के अकॉर्डिंग, तो ये कैसे दिया जाएगा इसका वर्णन सिस्टेमा नेचुरी में किया गया है, जो कि कैरोलस लीनियस द्वारा लिखी गई पुस्तक है और उसके टेंथ एडिशन में ये नियम दिए गए थे। और इस टेंथ एडिशन के दो वॉल्यूम निकले थे, सत्रह सौ अट्ठावन को और सत्रह सौ उनसठ को। सबसे जो कॉमनली आप जानते हैं सत्रह सौ अट्ठावन में बाय the Carolus Linnaeus द्वारा ये एनिमल्स का नामांकन के लिए किताब लिखी गई nature Systema Naturae. And second जो है botanical binomial nomenclature system was given in Species Plantarum. Species Plantarum में जितने भी प्लांट्स हैं उनका Binomial nomenclature के अकॉर्डिंग नाम दिया गया है। और इस बुक का पब्लिकेशन हुआ एक मई सत्रह सौ तिरपन को, कैरोलस लीनियस के द्वारा ही ये बुक लिखी गई है। The scientific name of the plants are given by, जो प्लांट्स है उनका वैज्ञानिक नाम international code of botanical nomenclature एक संस्थान है आई सी बी एन, जिसके द्वारा ये जो प्लांट्स हैं उनका वैज्ञानिक नाम दिया जाता है। Organisation according to principle and criteria, कुछ नियम होते हैं, कुछ रूल्स होते हैं, उनके तहत उन्होंने प्लांट्स का वैज्ञानिक नाम दिया जाता है। आई सी बी एन की स्थापना हुई एक मई सत्रह सौ तिरपन को हुई थी। ऐसे ही the scientific name of animals, animals का scientific name are given by international code of zoological nomenclature यानी आई सी जेड एन द्वारा जो एनिमल्स हैं उनका नाम दिया जाता है। आई सी जेड एन जो एक संस्थान है वो नियम, रूल्स और प्रिंसिपल्स बनाती है कि किस प्रकार से जंतुओं का नाम दिया जाए। और आई सी जेड एन की जो स्थापना की गई है अठारह सितंबर अठारह सौ पचानवे, एटीन नाइन्टी फाइव में इसकी स्थापना की गई थी। International code of nomenclature of bacteriology, जो बैक्टीरिया होते हैं उनका भी नामकरण किया जाता है, तो इसके लिए आई सी एन बी है। ऐसे ही viral nomenclature is govern by international code of viral nomenclature, जिसको आई सी वी एन कहते हैं। वायरस का जो भी नाम दिया जाता है वो आई सी वी एन के द्वारा दिया जाता है। तो आपको ये जो संस्थान है उनका नाम ध्यान रखना है, I C B N, I C Z N, I C N B and I C V N. Next हम बात करते हैं Binomial nomenclature के जो रूल्स हैं वो क्या है। The scientific name of house sparrow, example के तौर पे हम समझते हैं हाउस स्पैरो घरेलू चिड़िया का वैज्ञानिक नाम कैसे लिखा जाता है, पेसर डोमेस्टिकस, ये इसका वैज्ञानिक नाम है। दो शब्दों से है इसलिए इसको Binomial nomenclature कह रहे हैं। पेसर का मतलब हो गया जीनस और डोमेस्टिक क्या बताती है, उसकी स्पीसीज को बताती है।
कुछ रूल्स को समझते हैं। Universal rule for nomenclatures. First, the first word in the biological name represent the genus. पहला नाम किसको बताता है? जैसे उदाहरण के रूप में पेसर डोमेस्टिकस पहला नाम जीनस को बताता है। While the second component denote the specific epithets, जबकि जो सेकंड नाम है वो स्पीसीज को बताता है। जैसे कि ह्यूमन का एग्जाम्पल ले लीजिए, यानी हमारे खुद का ही एग्जाम्पल ले लीजिए। हमारे खुद का वैज्ञानिक नाम है होमो सेपियंस सेपियंस। होमो सेपियंस ही पहला, अभी तो यही ध्यान रखेंगे। सेपियंस हम देखेंगे कि ये सेपियंस क्यों आया है, इसको हम जानेंगे। होमो जीनस को बताता है और सेपियंस स्पीसीज को बताता है। Biological name names are generally in Latin. Actually जो बायोलॉजिकल नेम है, यानी जो साइंटिफिक नेम जो दिया गया है वो लेटिन भाषा में दिया गया है। So and written in italic, so इनको इटैलिक भाषा में लिखा जाता है। They are Latinise और derived from Latin irrespective of their origin, क्योंकि उनका ओरिजिन लेटिन होता है, इसलिए या तो उनको लेटिनाइज लिखा जाता है, मीन्स उनको इटैलिक में कर दिया जाता है, या वो उनको लेटिन भाषा में ही लिखा जाता है, लेकिन लेटिन भाषा हम नहीं समझ पाएंगे, इसलिए उनको लेटिनाइज कर दिया जाता है। Both the words in the biological name when the hand written, biological name को जब हम हाथ से लिखते हैं आर सेपरेटेड अंडरलाइन, तो हम उनको सेपरेटली अंडरलाइन करते हैं और printed in italic to indicate their Latin origin. या जैसे ही हम इसको हाथ से लिखें, जैसे मैं इसको हाथ से लिख रहा हूँ, जैसे कि पेसर डोमेस्टिकस है, इसको जब हाथ से लिखते हैं तो इसको सेपरेटली अंडरलाइन करना है। लेकिन जब आप कहीं टाइप करते हैं, टाइपिंग करते हैं, तो वहाँ पर हमारे की जो वर्ड फाइल होती है वहाँ पर लेटिन उसको तिरछा करने की एक कॉलम पाया जाता है, तो उसको तिरछा प्रिंट किया जाता है, इटैलिक कहते हैं उसको, यानी उसको इटैलिक कर दिया जाता है क्योंकि वो उसके लेटिन ओरिजिन को बताता है। यानी जब आप इनको नामकरण को देखेंगे ये थोड़े से सामान्य शब्दों से थोड़े से तिरछे हैं। The first word denoting the genus starting with the capital letter, जो पहला शब्द है जो कि जीनस को बताता है उसका पहला लेटर, पहला जो वर्ड है वो कैपिटल लेटर से शुरू होता है। While the specific epithet start with small letter, जबकि जो स्पीसीज का जो पहला लेटर होगा वो स्मॉल से शुरू होगा। इसका मतलब यहाँ पर एग्जाम्पल के थ्रू से समझ सकते हैं। जैसे मेंजीफेरा इंडिका है, इसमें एम कैपिटल है, एम कैपिटल यानी ये मेंजीफेरा वास्तव में क्या है, ये एक जीनस को बताता है, ये एक जीनस को बताता है एंड इंडिका स्पीसीज को बताता है।
जीनस में पहला लेटर कैपिटल होता है, स्पीसीज में पहला लेटर स्मॉल होता है। बाकी सभी तो स्मॉल लेटर में तो होंगे ही, लेकिन पहला शब्द जीनस में कैपिटल होता है, ये आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट इसमें क्या होता है, द ऑथोरिटी, यानी ऑथर का नाम भी लिखा जाता है, यानी जिसने पहली बार उस स्पीसीज को डिस्क्राइब किया है, वर्णन किया है या खोजा है, उसको कैसे लिखते हैं। The authority is written in slightly different way in zoology and botany. ये जूलॉजी और बॉटनी, प्लांट्स और एनिमल्स के लिए ये थोड़ा सा हल्का सा इनमें कुछ परिवर्तन होता है। तो क्या है वो, the name of author written in abbreviated form after the specific epithets. Abbreviate यानी बहुत ही संक्षिप्त में लिखा जाता है। किसका, ऑथर का नाम। अगर हम प्लांट्स के बारे में बात देखें तो ऑथर का जो नाम लिखा जाएगा, स्पीसीज के नाम के बाद में क्या ऑथर का नाम लिखा जाता है, तो वो एब्रीवेटेड यानी संक्षिप्त में लिखा जाएगा। जैसे Mangifera indica L I double N dot लगाया हुआ है, डॉट मतलब इसके बाद में क्या है, वास्तव में इसका पूरा नाम तो लिन्नायस, लिनियस है, लेकिन हमने इसको संक्षिप्त में लिखा है। It's indicate that this species was first describe by Linnaeus. और यह है, ये बताता है लिन का लिखने का मतलब कि इस स्पीसीज को, इस प्लांट स्पीसीज को यानी मैंगो को लिनियस द्वारा पहली बार डिस्क्राइब किया गया है। But for the names govern by I C Z N, लेकिन एनिमल्स के नेम की बात करें यानी इंटरनेशनल ये जो आई सी जेड एन की जो संस्थान है, the surname usually written in full, surname लिखा जाता है और वो भी फुल लिखा जाता है, पूरा लिखा जाता है, together with the year of publication, और इसके साथ में कौन से ईयर में वो पब्लिश की गई है ये भी लिखा जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे हमारे पास में है पेसर डोमेस्टिकस। पेसर डोमेस्टिकस घरेलू चिड़िया का वैज्ञानिक नाम है, इसका पूरा नाम ऐसे लिखते हैं, पेसर डोमेस्टिकस लीनियस 1758। यानी सामान्य वैज्ञानिक नाम तो इतना ही हो गया, लेकिन अगर आप ऑथर भी लिखते हैं तो इस प्रकार से लीनियस और फिर कॉमा, ये सत्रह सौ अट्ठावन में इसकी ईयर भी लिखते हैं, कौन से ईयर में पब्लिश किया गया है। नेक्स्ट जो नियम है, ए टोटोनिम। टोटोनिम क्या होता है वो देखते हैं। Is a scientific name of species in which both parts, both parts means genus and species name have the same. यानी टोटोनिम वैज्ञानिक नाम ही होता है जिसमें स्पीसीज का नाम और जो जीनस है उसका नाम दोनों का समान हो तो उसको हम टोटोनिम कहते हैं। और ये अप्लाई ओनली फॉर एनिमल्स, ये सिर्फ एनिमल्स के लिए ही अप्लाई होता है। जैसे कि आपने रेटस रेटस नाम देखा होगा, चूहे का वैज्ञानिक नाम है। नाजा नाजा कोबरे का वैज्ञानिक नाम है, कोबरा जो होता है सांप होता है उसका वैज्ञानिक नाम है। तो इसमें जब देखेंगे तो जीनस समान है और स्पीसीज भी समान है, इसमें भी जीनस और स्पीसीज समान है, लेकिन प्लांट्स में आपको इस तरह के नाम देखने को नहीं मिलेंगे। अब एक और नियम है प्रिंसिपल ऑफ प्रायोरिटी, यानी प्राथमिकता का नियम क्या है, वो Binomial nomenclature में लागू होता है। If any name was given after 1753 for the plants and 1758 for animals, then valid name is accepted if that is near by 1753 and 1758। अगर किसी एनिमल्स का और प्लांट्स का नाम, अगर प्लांट्स के अंदर बात करें तो 1753 है, अगर इसके बाद में जिन जो, जो वैज्ञानिक नाम दिया जाएगा उसको मान्यता मिलेगी, लेकिन इसके सबसे नज़दीक होना चाहिए, इसके बाद में और इसके पास में होना चाहिए। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कि किसी ने एक स्पीसीज़ को डिस्क्राइब किया है 1780 में और किसी ने स्पीसीज़ को डिस्क्राइब किया है 1760 में, और वो स्पीसीज़ है कोई प्लांट स्पीसीज़, तो जिसने 1760 में 1760 में जो डिस्क्राइब किया है उसको मान, उसको ही एक्सेप्ट किया जाएगा, वो ही एक्सेप्टेबल होगा, बाकी ये इसका नाम मान्य नहीं होगा। ऐसे ही 1758 ये एनिमल्स के लिए है, इसका भी आप ध्यान रखेंगे। अब है ट्राइनोमियल nomenclature. ये क्या होता है? एक्चुअली Binomial nomenclature के अकॉर्डिंग ही नाम दिया जाता है, लेकिन ट्राइनोमियल nomenclature एक्चुअली लगभग समान ही चीज़ें हैं। क्या होता है इसको देख लेते हैं। Given by Huxley and Strickland. Huxley और स्ट्रिकलैंड द्वारा ट्राइनोमियल nomenclature दिया गया था। ट्राई का मतलब हो गया तीन, नोमियल मतलब तीन पद होते हैं, तीन नाम दिए जाते हैं किसी भी एक जाति का। According to this nomenclatures the scientific name of organism given into three words. इसमें तीन शब्द आते हैं। फॉर एनिमल्स, एनिमल्स के लिए इसमें genus, species and sub species आती है, और in plants genus, species and variety आती है। नाम क्लियर हो गया। यानी एनिमल्स में आप किसी भी जाति का जब नाम लिखते हैं तो उसमें जीनस और स्पीसीज लिखते हैं, लेकिन सभी में नहीं पाया जाता है, कुछ कुछ में हम सब स्पीसीज में लिखते हैं, सभी में सब स्पीसीज नहीं पाई जाती है, इसलिए Binomial nomenclature ही एग्जैक्ट राइट है। ट्राइनोमियल nomenclature तभी एप्लीकेबल होता है जब उस एनिमल्स में या उस जीव की कोई सब स्पीसीज पाई जाती है, तो ही हम सब स्पीसीज का नाम लिखते हैं, नहीं तो हम Binomial nomenclature के अकॉर्डिंग ही नाम लिख देते हैं। इन प्लांट्स में क्या होता है, जीनस, स्पीसीज और वैरायटी पाई जाती है। वैरायटी जिसको हम सब स्पीसीज कह सकते हैं, लेकिन हम जनरली जो टर्म है वो सब स्पीसीज को एनिमल्स में ही यूज़ करते हैं और प्लांट्स में सब स्पीसीज के स्थान पर हम वैरायटी यूज़ करते हैं। अब एक और वर्ड है होमोनिक्स। क्या होता है? If name of species and sub species are same अगर जो स्पीसीज़ हैं और जो सब स्पीसीज़ हैं ये समान तरीके से लिखा जाए तो उसको हम होमोनिक्स कहते हैं। उदाहरण के तौर पर ह्यूमंस का खुद का नाम देख लीजिए। ये नामकरण आप सोच सकते हैं कि ये सही है या गलत है। जब आप इसको देखेंगे सही तरीके से तो ये नाम गलत तरीके से लिखा गया है, क्योंकि ये इटैलिक नहीं है। तो जब ये सीधे लिखे हुए हैं तो मैं इसको अंडरलाइन कर सकता हूँ, होमो सेपियंस सेपियंस। होमो सेपियंस पहले से कोई जाति पाई जा रही थी सेपियंस वाली, लेकिन बाद में हम उत्पन्न हुए हैं, हमारे जैसे उत्पन्न हुए हैं तो सेपियंस सेपियंस सब स्पीसीज उत्पन्न हुई है, इसलिए इसको होमो सेपियंस सेपियंस नाम दिया जाता है। Homonyms apply for both plants and animals, और होमोनिक्स जो है वो प्लांट्स और एनिमल्स दोनों में लागू होता है। ये बात हुई नोमेनक्लेचर के बारे में। अब हम बात करते हैं टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज के बारे में। टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज जिसको आप सामान्य रूप से जानते हैं, kingdom, phylum, class, order, family, genus and species. क्या होती है taxonomic category? Category is a part of overall taxonomic arrangement is called the taxonomic categories. जब हम वर्गीकरण की बात करते हैं तो वर्गीकरण में जितनी भी कैटेगरी जो है उन सबको मिलाकर हम कह देते हैं कि वो एक हायरार्की बना रही है, एक सीक्वेंस बना रही है, और इसको टैक्सोनॉमिक अरेंजमेंट कह सकते हैं या टैक्सोनॉमिक कैटेगरी कहते थे। All categories together constitute the taxonomic hierarchy, और जितनी भी कैटेगरी जब आपस में उनको साथ में कहेंगे तो उसको कहेंगे हम टैक्सोनॉमिक हायरार्की कहते हैं। Each category refer to as a unit of classification. प्रत्येक कैटेगरी को, जैसे कि किंगडम ले लीजिए, तो ये एक यूनिट को बताती है, क्लासिफिकेशन के एक यूनिट को बताती है, यानी एक भाग को बताती है। A rank called as taxon, और जैसे कि यहाँ एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे, ये एक सिंगल की बात है, जैसे किंगडम कैटेगरी हो गई और वास्तविक ग्रुप को बताने वाला हो गया टैक्सोन, तो ये हो गया टैक्सोन, और इन सबको मिलाकर हम कह देते हैं टैक्सा। सेवन मेन सात जो होती है टैक्सोनॉमिक कैटेगरी वो मुख्य कैटेगरी होती है, एंड कंपलसरी कैटेगरी, उनको आवश्यक कैटेगरी माना गया है। यानी आप जब किसी भी प्लांट्स और एनिमल्स का जब आप वैज्ञानिक नामकरण करते हैं तब ये सात जो कैटेगरी है वो कंपलसरी आपको क्लासिफिकेशन में लिखना चाहिए। Classification written in descending order, और ये डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखा जाता है, यानी सबसे बड़ा किंगडम हो जाता है, उससे छोटा फाइलम, और जो फाइलम है वो प्लांट्स में इस्तेमाल नहीं किया जाता, वो सिर्फ एनिमल्स के लिए यूज़ किया जाता है। फाइलम के स्थान पर डिवीज़न यूज़ किया जाता है प्लांट्स में। Next class, order, family, genus और स्पीसीज।
आप इसके एग्जाम्पल के थ्रू से यहाँ समझ सकते हैं। जैसे कैटेगरी मनुष्य का, ह्यूमन का क्लासिफिकेशन देखें तो होमो सेपियंस हम जान गए हैं कि ये स्पीसीज़ को बताता है। होमो इसमें जीनस है, होमिनिडी इसमें फैमिली है, प्राइमेट्स ऑर्डर है, मेमेलिया क्लास है, फाइलम कॉर्डेटा है और किंगडम एनिमेलिया में शामिल है। तो ये जो ये तो टैक्सोन को बताता है, जितना भी वास्तविक ग्रुप को बताता है, और कैटेगरी एक Taxonomic hierarchy को बताता है। अब कुछ एग्जाम्पल के थ्रू हम समझ सकते हैं कि living organism and taxonomic categories. Taxonomic categories example के थ्रू हम समझते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं हाउस फ्लाई को। हाउस फ्लाई जिसको हम घरेलू मक्खी कहते हैं। घरेलू मक्खी में किंगडम कौन सा होता है? किंगडम एनिमेलिया हो गया क्योंकि एनिमल्स हैं। फाइलम ऑर्थोपोडा, एक आर्थ्रोपोडा फाइलम में रखा गया है। क्लास इंसेक्टा, इंसेक्टा ये कीट है। डिप्टेरा ऑर्डर होता है, फैमिली मस्सिडी होती है, जीनस मस्का एंड स्पीसीज होती है डोमेस्टिका। ऐसे ही पिकॉक यानी मोर की बात करें तो इसका किंगडम हो जाएगा Animalia, phylum Chordata, class Aves, order Galliformes, family है फेसियनिडी, जीनस पेवो और स्पीसीज है क्रिस्टाटस। ह्यूमन की बात करें तो kingdom Animalia, phylum Chordata, class Mammalia, order Primata, family Hominidae, genus Homo and sapiens इसकी स्पीसीज हो जाती है। ये है Taxonomic कैटेगरीज जो आपको ये सेवन कैटेगरीज को आपको ध्यान में रखनी है। हालांकि जितने भी Taxonomic कैटेगरी है, आपने कई बार पढ़ा होगा कि सब फाइलम भी होता है, सुपरा ऑर्डर हो गया, सुपर फैमिली हो चुकी है। तो इस प्रकार बीच में कुछ और भी कैटेगरीज पाई जाती है। लगभग पूरे क्लासिफिकेशन में 33 कैटेगरीज पाई जाती है, लेकिन हमारे लिए जो सबसे महत्वपूर्ण है ये सेवन कैटेगरी है जिसको हमें ध्यान में रखना है। तो ये जो पार्ट था Binomial nomenclature और Taxonomic कैटेगरी, आपको उम्मीद है समझ में आया होगा। Thank you.